जब जेल में लालू से मिलकर भाबुक हुई राबडी देवी दो साल बाद हुई मुलकाद के दौरान लालू राबडी में क्या बात हुई राची का रिम्स अर्षे बाद लालू राबडी मुलकाद का गवा बना राबडी के साथ उनकी बड़ी बेटी मीशा भारती भी अपने पिता से मिलने आई थी चारा गोटाले मामलें विहार के पुरुसियम और आरजेडी सुप्रीमर लाली यादों के जेल जाने के बाद ये पहला मौका है जब राबडी देवी लालू प्रसाद से मिलने राची आई है रिम्स में अपने पती लालू प्रसाद यादों से मिलते ही विहार के पुरुमुक्वंति राबडी देवी बेहत भावुक नजर आई पेइंग वाड के कॉरिडॉर में बैटकर दमपती ने घंटों बाते की बताया जारा की घर परिवार से लेकर पार्टी पॉलिटिक्स हर मसले पर दोनों को बीच गहन चर्चा हुई माना जा राय के लालू परिवार में बड़ी बहु एसुरय राय के चलते बढ़ते तनाओं के चलते ही वो अपने पती से मिलने पहुची है लालू की बहु और तेज पताव यादों की पत्मी एसुरय ने तलाक के बीच अपनी सास रावडी देवी पर मार पिट का मुकदमा दर्ज कराया है इस दोरान मीडिया के कैमरों की नजरे दोनों पर लगतार बनी रही लालू रावडी की एक जलक पाने के लिए यहां बड़ी संक्या मार जेटी के कारकरता भी पहुँचे थे जानकारों के मुताविक यह परवारिक मुलाकात हैं जिसके लिए बिर्समूंडा जेल परसासन से स्पेशल परमीशन ली गई थी असल मैं रिम्स में लालू यादो से मुलकात के लिए सनीवार का दिन तय है लेकिन परिवार वाले और वकील स्पेशल परमीशन से अन्य दिनों में भी उनसे मिल सकते हैं इदन लालू से रावडी की इस मुलकात को सियासी गलियारे में जारकण में मागड़मन सरकार में बनने से जोड कर भी देखा जा रहा है रावडी और मीशा रिम्स से मुलकात के आपचारिकताएं पूरी करने के बाद पेइंग वार्ड के अंदर चली गई है आपको बता दे कि लालू याजा चारा गोटा लेके चार मामलों में राची की विर्सम मुल्टा जेल में सजा काट रहे हैं हाला कि कई तरह के सारीष़ प्रसानियों के चलते उनका जेल प्रसासन के देख रेक में रिम्स के पेइंग वाड में इलाज चल रहा है हाली में उन्होंने चारा गोटा लेके पांचवे मामले में डोरंडा कोशागार सावेद निकासी में सीवी आई कोर्ट में अपनी गवाई दर्ज कराई थी इस दोरान लालू याद रिम्स के कोर्ट पहुँचे थे करीब डेर साल बाद ये पहला मौका था जब आरजेडी सुप्रीमों ने खुली हवा में सांस ली थी उस दिन उनके चेहरे पर राजी में सत्ता परिवर्तन की खुशी साब झलक रही थी इंडिया निउस वारल की रिपोर्ट